ये साथ मौजूद है जैन चौदरी जैन आज आप जो है रासभा में जब बोलने के लिए खड़े हुए भारत सतनी का जिक्र हो रहा था लेकिन कॉंग्रेस की तरफ से टिपड़ी की गई कि कैसे बोलने का मौका दिया जा सकता है हाथ उठाके कई मेमरों ने कहा कि वहाँ जाओ वहाँ जाओ जो फैसला कोई MP ने ले सकता वो चेयर का फैसला पिरोगी है कौन बोलेगा किस विशे को वहाँ उठाया जाएगा ये भी सभापती तै करेंगे मैंने कल सभापती जीसे इंदरकवास अपनी रखी जब इतना बड कि इस फैसले का स्वागत करते हैं और हमें भी अपनी बात रखी रखने की मौका अफसर मिले तीन जो भारत व्रपिन दिये गए नौतारी को बड़ा समान है देश का तब शायद चेयर मना नहीं करते हैं लेकिन मेरी बात को जिस तरह से उन्होंने काटा तो सभापती जी न लेकिन यह वो अफसर नहीं है कि मैं अपने परसनल अटेक को इशू बनाओ चौधी चलंसी जी मुझसे बड़े हैं वह चोटी दलगत रादनीती से उपर हैं वह एक चोटे चुनाव के मसले से उपर हैं यह बात सबको समझनी चाहिए यहां पर कॉंग्रेस के निता बहर आ रहे हैं कि सौधेबादी अगर आप एंडिय का हिस्ता बनते हैं तो यह माना जाएगा कि भारत रत्म के लिए सौधेबादी नहीं है कहीं किसी हिसाब से छोटा सम्मान नहीं है सोच समझ के सरकार में दिया देश की जनता और हर वर की भावनाओं के अनुरूप दिया है गाओं गाओं में खुशी का माहूल है तो यह गलत कहा है सौधेबादी वह बतार है अगर आप नडियए के साथ जाते हैं तो देखिए ऌत सौधेबादी नहीं होते हैं वो शब्ड का चreto ही गलत है एक विश्वास बनता है तब फैसला लिया जाता है जन्ता के बावना के नुरूप लिए जाते हैं, पार्टीłada गडबन्दन करती है, पहली बार नहीं हो रहाँ, पहली बार नहीं बिगताओं, पार्टी सब साथ मिलके काम करती है, एनल्ध कर नहीं कि अनला रहा है वहरों, भार संघ्वार जाकर स concurिण अनुड़ाकर तो कि अतं तब क्या माना जाए आप अधिकान सीटों पर अनिश्चित ही रहा था वह चीजे ते नहीं आप अपने जा रहे हैं जो आप से पूछ रहा था जब वह प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और गोशना तै होगी किस तारीक पर हम लोगों को पूरा अपना प्लैन हुजागर करना ह जो आपने सवर्ण के अंदर जो आपने सब्सायर के अंदर का यहा कि प्रवान तो मेंदन मोदि 14 साब की नीतियों को आगे बढा रहें विचारों को कि अचीज KS 7 dragon का अब होगयो तब भी मैंने इस बात को मैसूस किया और आज जब प्रधान मंतरी चौदी साहब को भारत प्रत्म दे रहे हैं उनके निधन के 37 साल बाद उन्होंने इतना उनको वजन दिया और उनको ऐसास है तो उस भावना को भी तो हमें समझना चाहिए पहली बे तो दिया जा सकता था क् या कॉंग्रेस के दब से जो आरोब लगा जा रहे हैं उनका खुलकर जवाब दे रहा है जैन चौद्री और इशारो इशारों में उन्होंने जरूर कह दिया है कि जब सही वक्त होगा सही तारीक होगी सब कुछ फाइनल हो जाएगा तो इस बात का अधिकारी का ऐलान भी क किया जाए गया तो उन्होंने भले ही यह खुलकर ना कहा हो कि हां इंडिया का हिस्ता बने जा रहा हूं लेकिन इशारों इशारों में उसकी पुष्टी तो जरूर कर दी एबी पी गंगा खबर आपकी जवाब की